dominican media mission के dainik aahaar में आपका स्वागत है। सबों को जय श्री। मेरे मित्रों, आज के Susamachar में प्रभु एक विशेष संदेश दे रहे हैं, प्यारा सा संदेश, ध्यान से सुनिए। प्रभु कहते हैं, संकरे द्वार से प्रवेश करो, संकरे द्वार से प्रवेश करो, चौड़ा है वह फाटक, विस्तृत है वह मार्ग जो विनाश की ओर हमें ले जाता है, लेकिन उस पर चलने वालों की संख्या बहुत बड़ी है। उस पर चलने वालों की संख्या बहुत बड़ी है। यह चिंताजनक बात है, डरावनी बात है। मुझे तो डर लग रहा है। क्या आप डर रहे हैं? जी हाँ, प्रभु कहते हैं विनाशकारी मार्ग पर चलने वालों की संख्या बहुत बड़ी है, ऐसा प्रभु कह रहे हैं। पवित्र बाइबल में फाटक, दरवाज़ा या द्वार हम 180 बार सुन सकते हैं। 180 बार इन शब्दों का उपयोग किया जा रहा है। लेकिन जब भी प्रभु यीशु ने इसका उपयोग किया, प्रभु यीशु एक विशेष प्रकार का संदेश, बेहद ही महत्वपूर्ण प्रकार का संदेश हमें देना चाहते थे। और उन्हीं संदेश के द्वारा प्रभु यीशु दो प्रकार की बातें हमें बताना चाहते हैं। सबसे पहली बात ध्यान से सुनिए। प्रभु यीशु हमें और आपको, सारे संसार को निमंत्रण दे रहे हैं। प्रभु के साथ अनंत काल तक एक होने का निमंत्रण दे रहे हैं। और दूसरी बात, प्रभु यीशु हमें चेतावनी दे रहे हैं। चेतावनी उन लोगों के लिए जो प्रभु यीशु को जानकर पहचान कर भी प्रभु से दूर हो जाते हैं। यह एक चेतावनी है। इसी पाठ को थोड़ी बेहतरीन रूप से जानने के लिए, समझने के लिए मैं आपका मन संत लूकस की ओर आकर्षित करना चाहता हूँ। संत लूकस अपने अध्याय 13 पद संख्या 23, 24 और 27 में कुछ विशेष बात बताते हैं। ध्यान से सुने, प्रभु क्या कहते हैं। एक व्यक्ति प्रभु के पास में आकर कहता है, प्रभु क्या थोड़े ही लोग बचने वाले हैं? क्या थोड़े ही लोग प्रवेश करने वाले हैं? और इसके जवाब में प्रभु कहते हैं, संकरे द्वार से प्रवेश करो। अभी जो सुनने वाले हैं वो काफ़ी डरावना है। प्रभु कहते हैं क्योंकि प्रयत्न करने के बावजूद भी बहुत ही थोड़े लोग प्रवेश करने वाले हैं।
है ना डरावनी बात, है ना चिंताजनक बात? जी हाँ, कल्पना कीजिए जैसे कि यहाँ 50 लोग हैं, मुझे मिलाकर 50 लोग हैं, और इन 50 लोगों में मात्र 9 या 10 लोगों ने ही प्रयत्न किया, प्रवेश करने का प्रयत्न किया। लेकिन प्रभु के इन वचनों के अनुसार प्रयत्न करने के बावजूद भी बहुत थोड़ी संख्या में लोग प्रवेश करने वाले हैं। इसका मतलब है मात्र एक या दो, 50 में से मात्र एक या दो लोग ही प्रवेश कर पाएंगे। मुझे तो बेहद डर लग रहा है। आपका हाल कैसा है मेरे मित्रों? बेहद ही चिंताजनक बात है और इस चेतावनी को हमें गंभीरता से लेना बहुत ही आवश्यक है। हम द्वार की बात कर रहे हैं। यह द्वार क्या है? यह द्वार कौन है? प्रभु यीशु स्वयं हमें इसे यूहन्ना के Susamachar अध्याय 10 पद संख्या 9 में बताते हैं। प्रभु क्या कहते हैं? प्रभु कह रहे हैं, मैं ही वह द्वार हूँ, मैं ही वह द्वार हूँ। यदि कोई मुझसे होकर गुजरेगा तो उसे मुक्ति प्राप्त होगी। यदि कोई मुझसे होकर गुजरेगा तो उसे मुक्ति प्राप्त होगी। अगर ऐसी बात है तो उनका क्या जो प्रभु यीशु के द्वारा नहीं गुजरते या प्रभु यीशु को जानने के बावजूद भी प्रभु का रास्ता छोड़ देते हैं, त्याग देते हैं। ध्यान से सुने, बेहद ही डरावनी बात है। प्रभु ऐसे कटु शब्दों का उपयोग कर रहे हैं जिन्हें हमने कभी शायद नहीं सुना प्रभु के मुंह से। प्रभु कहते हैं, मैं तुम्हें नहीं जानता। उन लोगों के लिए प्रभु इस्तेमाल कर रहे हैं, मैं तुम्हें नहीं जानता, कुकर्मियों मुझसे दूर हटो, कुकर्मियों मुझसे दूर हटो, क्योंकि मैं तुम्हें नहीं जानता। इसका अर्थ जानते हैं? इसका अर्थ ये है, प्रभु यीशु उन लोगों के विषय में कहते हुए यही समझा रहे हैं कि प्रभु से तुम अनंत काल के लिए जुदा हो जाओगे। संसार का क्या, ब्रह्मांड का सबसे बड़ा दंड प्रभु से जुदा हो जाना, वो भी अनंत काल के लिए। जी हाँ, बहुत बड़ी चेतावनी है और इस चेतावनी को हमें गंभीरता से लेना ही चाहिए। हमारी आत्मा नष्ट होने के पहले हमें इस चेतावनी को गंभीरता से लेना ही चाहिए। हम द्वार के विषय में बात कर रहे हैं। यदि प्रभु यीशु द्वार हैं तो हमारा काम क्या है? हमारा कर्तव्य क्या है? क्या हमारा काम प्रभु यीशु के द्वार पर खटखटाना है? ना, प्रभु यीशु ये नहीं कहते। प्रभु यीशु बल्कि यह कहना चाहते हैं कि तुम्हारा काम खटखटाना नहीं, दस्तक देना नहीं, बल्कि ध्यान से सुनना और ध्यान से सुनकर दरवाज़ा खोलना।
प्रकाशना ग्रंथ अध्याय तीन पद संख्या बीस, प्रभु कह रहे हैं, मैं तुम्हारे दरवाजे पर दस्तक दे रहा हूँ और यदि कोई मेरे आवाज़ को सुनकर दरवाज़ा खोलेगा तो मैं भीतर आकर उसके साथ भोजन करूँगा। जी हाँ, प्रभु यीशु ही मात्र वह दरवाज़ा है जो दरवाज़ा खोलता नहीं बल्कि खटखटाता है दूसरों के दरवाजे पर, आपके दिल के दरवाजे पर, क्योंकि वो आपके साथ एक होना चाहता है। मेरे मित्रों, हम लोग रोज़ पवित्र मिस्सा बलिदान में भाग लेते हैं, जिसके द्वारा प्रभु मुझ में और मैं उसमें बस जाते हैं, एक हो जाते हैं। ब-, प्रभु बिल्कुल यही बात कहना चाहते हैं। क्या हम प्रभु यीशु को ग्रहण करने के लिए हमेशा तैयार हैं? उन लोगों के लिए भी हम प्रार्थना करें जो प्रभु के रास्ते को त्याग देते हैं, हमेशा हमेशा के लिए भूल जाते हैं। आइए हम प्रभु यीशु को न त्यागे, बल्कि प्रभु को ही अपना द्वार समझ के उसके द्वारा ही मुक्ति प्राप्त करें। सबों को जय श्री।